हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे एक्सरसाइज 2 दर्समलो 5 का प्रशन 3 इससे पहले मैंने प्रशन 1 और 2 करवा दिया है अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के लाश्ट में देख सकते हैं या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियो मिल जाएंगी तो वहां जाकर आप देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं अपना प्रशन संख्या 3 का हल करते हैं और हाँ एक बात और कहना चाहूंगा कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्रा पहला भाग यह दिया गया है 9x² प्लस 6xy प्लस y² तो इसमें पहले हमें सबसे पहले यह चेक करना है कि इसमें कौन से सरस्च अमिगा का उपयोग हो गा तो देखिए यह इस तरह से लिखा है कि a का स्क्वार प्लस 2ab plus b² यानि कि इसमें कौन सर फॉर्मुला उपयोग हो रह तो इसका फॉर्मूला क्या होता है a square plus 2ab plus b square यह होता है तो यह हमने इसको लिख दिया अब देखिए हमें इस रूप में इसको लिखना है क्योंकि 9x square है तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं 3x और इसका square क्योंकि 3 का square न हो जाएगा और x का square x square इसी तरह से प्लस यह 6xy है तो इसको हम किस तरह से लिखेंगे 2ab के form में तो यह 2 हो जाएगा गुणा यह 3 और xy ठीक है तो यह हो जाएगा अब प्लस यह y की square है तो हमने इसमें क्या किया है देखिए इस रूप में हमने इस को लिख दिया है 1a square plus 2a b plus b square तो यह हो गया अब इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं यहाँ पर इसमें क्या है 3 aq तो यानि की 3 aq plus और इसमें b क्या है b इसमें y है तो यहाँ पर हमने y लिख दिया देखिए ए प्लस b का whole square हो गया है तो इस तरह से हमने इसको लिख दिया ए प्लस बी का होल स्क्वेर तो यहां से इसके उपर स्क्वेर है यानि कि यह जो है यह दो बार लिख सकते हम इसको t-next plus y और t-next plus y इस तरह से यह इसके गुरंखंड हो गए तो यह तो हो गया इसका पहला भाग इसी तरह से हम इसका दूसरा भाग भी हल कर लेगे तो देखिए दूसरा भाग में हमें क्या दिया गया है कि 4y square minus 4y plus 1 यह हमें दिया गया है अब इसमें हम देखेंगे कि कौन सा सरस्यमिका का उपयोग होगा तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें हम A-B की whole square का formula उपयोग कर सकते हैं अब A-B का whole square क्या होता है A square minus 2AB plus B square ये होता है तो अब हमें इसको इस form में करना है तो कैसे इसको लिखेंगे देखिए 4y square है तो इसको हम 2y का square लिख सकते हैं क्योंकि 2 का square 4 और y का square y square इसी तरह से अब 2ab को लिखना है हमें तो 2 आ जाएगा गुणा ये 2y ये a हो गया a और फिर b कितना हो जाएगा 1 प्लस क्या है b square तो b क्या है इसमें 1 तो 1 का square हो जाएगा अब इसमें हमें इसको a-b के form में लिख देना है इस form में तो a उसमें क्या है 2y तो यह हम लिख देंगे 2y-b क्या है 1 तो ये हो जाएगा 1 इसका square यानि कि इसको हम अब 2 बार लिख सकते हैं 2y-1 के square को हम इस तरह से लिख सकते हैं 2y-1 और 2y-1 इस तरह से हमारा दूसरे भाग का हल होता है अब इसका तीसरा और अंतिम भाग देखिए इसमें हमें क्या दिया गया है कि x square minus y square बटे 100 यह हमें प्रश्ण में दिया गया है तो इसमें हम देखेंगे कि कौन से सरसमीगा का उपयोग होगा तो इसमें आप देख सकते हैं कि यह a square minus b square के form में हैं तो यहनि कि इसमें कौन से formula प्योग होगा a square minus b square तो a square minus b square क्या होता है a plus b और a minus b तो हमें अब इस में इस फॉर्म में इसको लिखना पड़ेगा तो देखिए किस तरह से लिखेंगे इसको हम x square है तो यानि कि इसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं x square minus y बटे 10 का square ठीक है x square यानि कि a square हो गया और b square यानि कि x बटे 10 का square हो गया क्योंकि यहां पर 10 क्यों है क्योंकि 10 का square ही 100 होता है और y का square y square तो इस तरह से हमने इसको लिख दिया अब इसको हम इस तरह से 2 बार लिख सकते हैं क्योंकि x square minus y बटे 10 का square है तो इसका क्या होता है A plus B A minus B तो इसको हमें दो बार लिखना है X plus Y बटे 10 और एक बार X minus Y बटे 10 तो यह हमारा हो जाता है इस तीसरे भाग का हल तो I hope आपको तीनों भागों के हल अच्छे समझ में आगे होंगे अगर किसी भाग में कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में प्रश नमबर 4 के साथ और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा ज़्यादा शियर करना और चैनल पर ने हैं तो सुस्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस कर लेना धन्यवाद